राजद अध्यक्ष Lalu Yadav, उनकी पत्नी राबड़ी देवी, बड़ी बेटी मीसा भारती और इनके परिवार के जुड़े सत्रह ठिकानों पर शुक्रवार की सुबह CBI ने छापेमारी की। मामला Lalu Yadav के बतौर रेल मंत्री रहते नौकरी के बदले जमीन लेने से जुड़ा बताया जा रहा है। इस संबंध में CBI की जांच पहले से चल रही है और पहले भी छापे पड़ चुके हैं। patna में सुबह सुबह करीब साढ़े छह बजे CBI अफसर राबड़ी देवी के घर पहुंच गए और उनके आवास पर छापेमारी शुरू कर दी। सूत्रों की माने तो रेलवे भर्ती बोर्ड घोटाला के नए सबूत मिलने के बाद CBI ने नया केस दर्ज किया है और यहां आपको ये बता दें कि इस वक्त भी छापेमारी चल रही है। यूं तो CBI अफसर राबड़ी देवी के आवास पर सुबह साढ़े छह बजे ही पहुंच गई थी, लेकिन टीम को अंदर से मुश्किलों का सामना भी करना पड़ रहा है। अब तक कुछ भी बड़ा खुलासा सामने नहीं हुआ है। वहीं इसी बीच राजद कार्यालय के बाहर एक पोस्टर लगा दिया गया है। इस पोस्टर में ये दिखाया जा रहा है कि Lalu Yadav को तमाम बड़े नेता, CBI और इनकम टैक्स घोटाले के लोग भी झुकाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन Lalu Yadav झुकेंगे नहीं। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि राजद कार्यालय के बाहर किस तरीके से इस पोस्टर को लगाया गया है। इस पोस्टर में ये दिखाया गया है कि लालू प्रसाद यादव झुकने वाले नहीं हैं। बता दें कि ये पोस्टर प्रेम कुमार यादव की तरफ से लगाया गया है। इस वीडियो में Lalu Yadav के अलावा राबड़ी देवी और तेजस्वी यादव को भी देखा जा सकता है। बता दें कि इस वक्त CBI के और भी अफसर बारी-बारी से राबड़ी आवास पर पहुंच रहे हैं। सुबह नौ बजे करीब एक महिला अफसर भी राबड़ी आवास पर पहुंच चुकी है। बताया जा रहा है कि ये अफसर राबड़ी आवास में मौजूद महिलाओं से पूछताछ करेगी। इस वक्त राबड़ी आवास के बाहर अफरा तफरी मची हुई है। बता दें कि इस मौके पर यह भी कहा जा रहा है कि तेजस्वी यादव को पहले से भनक लग चुकी थी, इस वजह से वो patna से बाहर भाग गए हैं। लेकिन जो तस्वीरें आप इस वक्त देख पा रहे हैं, इसमें साफ तौर पर यह बताया जा रहा है कि गरीबों के नेता को परेशान किया जा रहा है, लेकिन Lalu Yadav झुकने वालों में से नहीं हैं।